द्विहजार उन्चा सालमा किदारले एसेलची पास गरे। कैमपस पर्ण कार्फण्डों जाने तयारे गर दे थिये, घरमा आगे लागे भायो। घरमात्र जलेन जग्गा पास गर्ण ठिक का पारेको 96,000 रुपयां पोईशा पनी जले। अर्थात गिमेरे परिबार को सबना खरानी भयो। अब पर्ण लाई कार्फण्डों जाने पोईशा समेत भयना। तेती बेला उनलाई लागे को थियो, जिन्दगी एही सकियो। तर तेस्टों कहा हुन थियो। उनी तेसको कही समय माने कार्फण्डों आये। उदेश से भने फरक थियो। कमाईको सबे बाटो बंद भाई पसे कनाली मा काम गरना जाने सलहा गरेरा बाबुचरा कार्फण्डों आये का थिये। तेहां उनको एक जना अंकल थिये। जबक केदार कनाली जान लागे को थाप आये उनले रोके। केदार समझन्चन अंकले जसरी पन्नी पर्णो पर्षा भने पसे बुबाको केई सिप लागेना। मपर्ण थाले उहां घरप फरकने भायो। कार्षमंडों बव मुखी क्यांपस मां कानुन पर्ण थाले। तरह आये पास गर्ण सके नन पड़ाई तेहीं फुण बिराम लागे। घरप फरकन मन लागे न जसरी पनी कार्षमंडों में गुजारा गर्ण पर्णे बाद देता थियो। तेश्पशी उनले बास नकालागी के गरे नन। खाक्सी घटने काम गरे पुईशा एकदमे कम। तेश्पशी बालवा बके। दिन भर बोगदा अरुले सत्तरी रुपयां पाउधे के दारले पुईशाथी रुपयां। ज्यान सान भायकाले ठेके दारले पुईशा घटाए दियो। तेश्पशी साइकल मा बकेरा मसला बेजुन थाले। पसीना चुहाँदेई कार्षपंडुको गल्ली गल्ली पुगनु पर्थियो। तरा सुक्कान न भचने। आर खायरा घरा गए। बुभाले दुई हजार दियेरा फारकाई दिन भायो। कोठा भाडा मर्टी तेल, चामल, तेल कीने भजी बाकी रायो छस्षए। तेतीले के गरने। आइडिया आयो नांगलोमा पसल थापने। आपुसंग भायको पईशाले जती आयो तेती सामान की निरा लगन खेल सडक मा पसल खोले। पहलो दिन में दुईसाई कमाई भायो। मरी तरी 65 कमाई रहको मान छेले। दुईसाई कमाउ दातास संसारे जीते जस्तों हुदुर है शा। तेती बेला मेर खुट्टा बहिमा थिये नुनी ती दिन हरु समझे रहा से। विस्तारेई पसल मा सामान बर्दे गएयो कमाई बनी राम्रुथियो। तरा नगरपाली खाले सडक पेटी का पसल हरु हटाउ न थालेयो। लुगदेई भागदेई सामान बेची रहाएका थिये। अत्ती भाई पसी पसल है जाड़ी दिये। तेस बची बने केदार घिमेरे टेम्फू छालक। न सरकार घुड़र न सामान नविकला बने जिन्ता। कमाई बड़े पसी अफनों लगानी गरेरा टेम्फू किने। अर्थात ड्राइबर बाट एकके पटक मालिक। तियो खुसी पनी केई दिन में सहीद भायो। सरकार ले धुगा फालने टेम्फू रोकने घुशना गरियो। एक लाख दस हजार मा किने कुट टेम्फू तीस हजार में बेजनु परियो। करुण सुर्मा भन्षन तेती बेला अत्ती हरे स्खाईयो। राद भर निंदरे लागदे ना थियो। तरा बासुन ता परियो। उनलाए लागयो। नांगलुमा पसल थाबे रबू सरकारले हटायको होकी। अब सटर्मा पसल खोचू। ना थि सरकारले के गर्छा। कलंकी चोके निरा इलेक्ट्रोनिक पसल खोले। चिन जान्र ब्यापार बड़ देए थियो। तरा त्यहां पनी सरकार को आखालागयो। उनले भने बाटू चोंडाब बनावने निड़े भायजा। सरकारी कर्माचारी आयरा नाथेरा पसल देखाउंदेई। यहां सम्मा जान्शा भन्धे। मेरा मोटू चसक कहुं थियो। नभन्धे इस्टूर सहितको पसल काटियेरा पान पसल जाई सागुरियो। धुलो मैलो त्यस्ते सामान राखने ठाउंपनी भायना। यो थियो दुहाजार अंठाउं नती रखो कुरा। केदारको उमेर 26 पुगी सके को थियो। यहां सम्मा उन्मा कलाकारी ताको नामो निशाना थिये न। जोती सिको भनाईले आवा खाला जस्तो थियो। जता गई पनी लखेटिनु परने पिंडाले छटपटाई रहेका थिये। बरु कभी बनने खत्रा भाही सके को थियो। उन्ही कभीता लेखते। यही बेला भेट भयो रेडियो एजबी से की आरजै सुमित्रा खडगा संग। उनी संग को भेट ट्रेनिंग पोईंट मानसन केदार। सुमित्रा ले एफेम्मा केदार का कभिता बाशन गरी दिन्थिन। केदार साथी भाहिला इजम्मा पाले रसुन्थे। इफेमा आफनों नाम सुन्दाको मजज़ई बेगले, साथी भाहिली गरने इज़द ने बेगले। चारे तीरा हंडर खाई रहका केदार लाई लागी छ यो बाटो पो हेड़नो परने रहेशा, तर कसरी कुन्याई मेलो मेशु थिये न। एक दिन सुमित्रा आफ़ई अफर लियेरा आईन रेडियो मा नाठक गरनो परने। किदार समझन्छन नाठक कसरी गरिंच रत्ती भर ग्यान थियेना, तरह ब्यापर बाट आजित भई सके का थिये। तेसेले नाठक गरना राजी भाय। रेडियो मा केदार को जिम्मेबारी थपी देगवायो, हास्से कारिकम उत्पादन गरनो परने भायो। इसका लागी चर्चित हास्से कलाकार हरुषग अंतरबारता गरनो पर्थियो। गोपाल राज मैना ली मदन किस्मस रेष्ट संतुस पन्त देखी सितु नेपाल समको अंतरबारता लिये। विस्तारे उनमा कलाकारी ताको रज पस्न थालियो। पन्त ले एक दिन सुझाब दिये शन। कलाकार बन्नी भाय अभिनाई सिक्न पर्षा। तिस पसी केदार ले नौ मैना अभिनाई प्रशिक्षन लिये। चीनेका हस्से कलाकार हरु संगा गुमायरा सिरियल हरुमा काम माग थे तरा कसले पत्याँनो। एक दिन भेट भायो सिताराम का टेल संगा। सिताराम तेती बेला सरक नाट गर थे। उनको अभिनाई हरे पसे केदार दंगा। सिताराम तनी आतिमी ये महसुस गरे। तिसे लेता भेटे को केई समय माने उनिहरुको जोडी बादियो। जोडी बने पचे हास्से कलाकार उब लागेगो जो देखे का थिये। जोडी बादियेको दुई बर्ष पचे अर्था 2062 बाट नेभाल टेलीविजन मा मेरी बास्से प्रशारान भायो। तितो सदेर जिरे खुर्षानी भन्दा भिन्न लागने यो सिरियल विस भाग पूदा सम्म धेरे हिट थियो। खास करी गाउं गाउं बाट सहर मा तेरा करी बसने माज लबलाक दुल्लोक प्रियाता बटुलियो। केदार बन्चन जापामा सुटिंग गरना जनादा जता क्यामारा फर्क आये पनी मांची मांची हामिलाई हिरना आये का रहिशन। तेती बेला पईलो पटक महसुस भयो हिट भाईये शा। केदार ले मागने बढ़ाकु रूपमा ख्याती कमाए सितारामले धुर्मुष। स्टेज कारे कममा ध्याई नभाई हुन थाल्यो। जता पनी फ्यानले गेरीने कमाई बढ़यो। सुन्य वाट सिखर तेती बेला संसार में एती हीट मही मात्री हुँ। महीले ने संसार थामेकु हुझ जस्तुब। ब्रह्म पईदा हुदुर है शा। अईले सम्जदा हाश उडशा। इमांदारी पुर्भक उनले सुनाये। बेश्तता के कारण उनीर सितराम बेज पेडगाट पाता लियो। सुटिंग ने भिंदा भिंदे हुना थालियो। दूरीले मन मुट्टा बढ़ायो। केदार का अनुसर तिती बेला उनी हरु अपरीपक थिये। उनी हरुलाई समालने सम्जावने भायनन। उचालने मात्रे भाय उनी हरुको जोडी अउखोचारिक तामा सिमीत हुना थालियो। सिरियल मा संगे देखीना चालिय। परिणाम यही मेरी बास्यको लोग प्रियता ओरालो लागयो। मिडिया हब बाट पोईसा आउना चालियो। इस्टेज शो बाट कमा agency पोईसाले सिरियल कीचना थाली। सिताराम संग दरार आय पजी उनले विलिलसहन विक्रम राइलाई खिलाऊना थाले। उनको तर्गछ सिताराम जिलाही देखाऊना वीना खसकेको सिरियाल माथी उठाऊना। विल्सन लाई बित्रे आयका थिये। इन्ताका केदार माठी आरप लागे कु थियो। सितारामको बव आयामेक बेक्तित्तोर लोग प्रियेता पचाउनना सकेनन। इरिश्या गरे तेसाईले आफिक टाडा भाय। केदार भन्चन मैले सिताराम जीकु सम्वन्द लाई कईले स्वार्थ संग जुडिना। मज सदे उनको भलोज चाहांशु। इजो छुटिनीको कैई अंतरी कारण थियो। ती कारण हरू आयले सम्जन मन्चैनरे उनलाई। मेरी बासे भाट अलग ये भशी दिपकराजगीरी को समहमा अबद्ध भए केदार। अबद शाय कान श देखी शमाया शपकी सम्वगीरी का हरेक फिलिम खेले काचन केदारले। लगानी पनी गरेकाचन सीरियाल बाट टारीन परदाको ताप फिलिम खेलना थाले पचे मथर होदे गयो। तरह शका पंजाको सुटिंग सकीए पचे केदार एउटा डर लाग दो काल खंड बाटा गुजरिये। डिप्रेस्टन मा परे बाज नहीं मन न लागने औने इक तरह का पिडाले सताउने। इच्छा सकती एथी दरेलो थियो निरासाले निम्त्रायका काला बादल हरुडाई बिस्ताहरे चीरते लागे। केई मैनार बर्ष्व बित्योत्तर उनले डिप्रेस्टन लाई जीती छाडे। तेसपची खो आफनो जीबान लाई उनि नया ससकरण मान्छन। जहां पस्च्छत आपछाइना गुणासु छइना रिस चैना आभेक चैना। झाल झाल